ना? तो कुछ स्ट्रिंग कांस्टेंट के क्वेश्चन किए जाए बेटा, है ना? लेकिन उसके पहले एक और कॉन्सेप्ट देख लिया जाए, ठीक है बेटा? देखते हो, अब देखो बेटा, moving pulley है ना, कुछ केस में ऐसा आएगा बेटा कि पुली तुम्हारा मूव करता हुआ होगा, है ना बेटा? जब परचू, पुली तुम्हारा मूव कर रहा होगा तो कैसे डील करोगे? देखो बेटा, मान लो ये एक पुली है बेटा, इस पुली के ऊपर से एक ऐसी रस्सी क्रॉस की और ये पुली का बेटा ऊपरी पॉइंट ये रहा, ये रहा और ये रहा, ठीक है बेटा। किसी एक खास समय पर हमने बेटा इस वाले की वेलोसिटी देखी v1, इसकी वेलोसिटी हमने देखी v2, इसकी देखी वेलोसिटी बेटा v3, ये v1, v2 और v3 है ना बेटा। तो बताओ तो पुली अगर मूव कर रहा है, अगर पुली मूव कर रहा है बेटा तो इस पुली के मूव करने की वेलोसिटी क्या है? कोई बताओ, what is the velocity of pulley in the given diagram? सारे बच्चों का अभी तक एक ही जवाब आया, v1। बिल्कुल सही बेटा, है ना। पुली के जो सेंटर की वेलोसिटी है बेटा वही पुली की वेलोसिटी है, है ना, ठीक है बेटा। तो चलो देखो, अगर पुली के सेंटर की वेलोसिटी, अगर पुली के सेंटर की वेलोसिटी v1 है बच्चा और इसकी वेलोसिटी v1 है, है ना, अगर इसकी वेलोसिटी v1 है बच्चा और इसकी वेलोसिटी भी v1 है, इसका मतलब ऊपर जो स्ट्रिंग है बच्चा वो स्ट्रिंग के लेंथ की लंबाई हो गई कांस्टेंट, है ना। अब चलो बच्चा देखो, इस वाले की बात करें, है ना, इस वाले स्ट्रिंग की बात करें, क्या बात करेंगे? तो कहेंगे summation of B separation equal to zero. कहा था ना स्ट्रिंग के बारे में, क्या बताया था कि टोटल रस्सी का लंबाई कांस्टेंट रहेगा, इसका मतलब कोई भी पॉइंट दूर नहीं जाएगा, कोई भी पॉइंट पास नहीं आएगा। इसका मतलब पूरे स्ट्रिंग के लिए बेटा summation of B separation equal to zero. तो देखो बच्चा, इस वाले स्ट्रिंग की बात करो तो कहोगे इसकी वेलोसिटी ऊपर v2 और इसकी वेलोसिटी ऊपर v1, इसकी v1 और इसका v2, तो इसकी बेटा सेपरेशन वाली वेलोसिटी कितनी हो गई? तो इसकी बेटा सेपरेशन वाली वेलोसिटी हो गई v1 माइनस v2, है ना बेटा। अब इसका देखो, इसका ऊपर v1, इसका v3, तो इस वाले का सेपरेशन का वेलोसिटी कितना हो गया बेटा? तो ये भी हो गया हमारा v1 माइनस v3, है ना बेटा, that is equal to zero. इसका मतलब two v one equal to v two plus v three, ठीक है बेटा।
ये हमारा आ गया moving pulley कॉन्सेप्ट। समझ गए? लिख लो। हो गया बेटा। We to we three का मैग्नीट्यूड सेम क्यों होगा बच्चा? बिल्कुल नहीं। अब देखो बेटा, अब देखा जाए स्ट्रिंग कांस्टेंट के सारी बीमारी का एक ही इलाज बच्चा है ना, इसको कहते हैं बेटा वर्चुअल वर्क मेथड, है ना बेटा। क्या कहोगे? Virtual work method for string constant, है ना बच्चा। Virtual work method for string constant. सुनना बेटा गौर से, वर्चुअल वर्क मतलब तुम्हें ऐसा लगेगा कि वर्क हुआ लेकिन होगा नहीं, है ना। जैसे कि देखो एक रस्सी बेटा, है ना, अब सोचो इस रस्सी को अगर मैं ऐसे खींच करके यहाँ तक ले जाऊँ तो तुमने कहा ना कि रस्सी को तुम खींच के ले गए तो वर्क हुआ, है ना। रस्सी को हमने डिस्प्लेस कर दिया तो वर्क हो गया, है ना बेटा। लेकिन सोचो वाकई में अगर बेटा इस रस्सी को हम डिस्प्लेस करके बेटा यहाँ ले गए है ना बेटा? तो गौर करना, इस वाले पॉइंट पे रस्सी का टेंशन पीछे और इस वाले पॉइंट पे रस्सी का टेंशन आगे। तो देखो बेटा, इस वाले के लिए डिस्प्लेसमेंट और इस वाले के लिए डिस्प्लेसमेंट, दोनों डिस्प्लेसमेंट सेम ही है ना बच्चा, है कि नहीं? लेकिन क्या दिख रहा है, इस टेंशन का वर्क डन पॉजिटिव होगा और इस टेंशन का वर्क डन नेगेटिव होगा बच्चा, है ना? इसलिए क्या हुआ, टोटल वर्क डन जीरो, है ना बेटा? इसलिए क्या बोलते हैं इसको, वर्चुअल वर्क, कि डिस्प्लेसमेंट तो हो गया फिर भी वर्क जीरो है, है ना बेटा? डिस्प्लेसमेंट भी है, रस्सी टाइट भी है, लेकिन वर्क नहीं है, है ना बेटा? तो इसमें कॉन्सेप्ट क्या है बेटा? तो कहोगे समेशन ऑफ, कहोगे क्या कि नेट वर्क डन, है ना बेटा, बाई टेंशन फोर्स, है ना बेटा, in the system is equal to zero. Ideal string, है ना बच्चा? क्या स्ट्रिंग? तो कहोगे आइडियल स्ट्रिंग के लिए, है ना बेटा? क्या कहोगे? सिस्टम में सारे टेंशन का वर्क डन जीरो है। समझ में नहीं आया बच्चा? ये तो नाम ही लिखा है नो। चलो बात करो भाई, बात करो बच्चा, अनम्यूट करो। अजीब बच्चा है यार। श्रेया,
हेलो।
हाँ बोल बेटा, क्या दिक्कत?
सर इसको एक बार और बता दीजिए
वर्चुअल का मतलब क्या होता है?
कि आप जो मतलब हो नहीं रहा हो लेकिन अपन को लगे कि हो रहा हो।
इमेजनरी। हाँ बिल्कुल, आभासी,
हाँ।
आभासी वर्क, इसका मतलब वर्क हुआ कि नहीं हुआ?
अपन को ऐसे लग रहा है हुआ लेकिन हुआ नहीं।
हाँ बिल्कुल सही बात। देखो बेटा, रस्सी मान लिया,
हाँ।
एक रस्सी को मैंने खींचा और रस्सी खींच करके यहाँ पहुंच गई।
हाँ।
बताओ रस्सी में टेंशन है कि नहीं?
टेंशन है।
रस्सी में डिस्प्लेसमेंट है कि नहीं?
नहीं है।
अरे यहां से यहां आ गया रस्सी, तो रस्सी आगे बढ़ी ना बेटा।
हाँ।
ये रस्सी है देखो यहाँ, इसको ऐसे खींच के यहाँ ले गए,
हम्म। हाँ।
स्ट्रिंग डिस्प्लेस हुआ कि नहीं हुआ?
हुआ।
तो ऐसा लग रहा है कि फोर्स भी है, डिस्प्लेसमेंट भी है, तो वर्क होना चाहिए।
हाँ।
लेकिन देखना, रस्सी का टेंशन आगे वाले पॉइंट पे होगा पीछे की तरफ,
Yes sir.
और इस वाले पॉइंट पे होगा आगे की तरफ।
Yes sir.
तो इस वाले का देखो डिस्प्लेसमेंट और टेंशन सेम डायरेक्शन में,
Yes sir.
तो positive work.
Yes sir.
और यहां देख बेटा,
नेगेटिव वर्क।
नेगेटिव वर्क, और दोनों टेंशन सेम की डिफरेंट,
सेम है।
तो टोटल वर्क डन जीरो हुआ कि नहीं हुआ?
हो गया।
समझ में आया?
Yes sir. Thank you.
okay बच्चा, Welcome बच्चा। देखो बच्चों, ये हमारा हो गया net work done by tension force in the complete system equal to zero, है ना बेटा? इसको यूं बोल सकते हैं बेटा, summation of T vector dot ds vector equal to zero. बोल बेटा, बोल सकते हैं बच्चों? ठीक है, है ना? तो अब देखो summation of T dot ds बराबर जीरो, इसको बेटा टाइम से डिवाइड कर दो तो क्या हो जाएगा? Summation of T vector dot V vector is equal to zero. बोलो बेटा, बोल सकते हैं? बस यही हमारा कॉन्सेप्ट है, summation of T dot V dot equal to zero, है ना बेटा? इस पूरे सिस्टम में जहां जहां टेंशन हो, है ना बच्चा, उस सारे टेंशन का डॉट we बराबर जीरो होना चाहिए सबका सम करने के बाद, है ना बेटा? ठीक है, गौर करो सब लोग। The points, the points of system need not to be considered, है ना बेटा? समझा? क्या कहोगे कि सिस्टम में जितने सारे पॉइंट हैं उन सारे पॉइंट का summation of T dot V बराबर जीरो होना चाहिए, है ना बच्चा? तो अब देखो, हमने कहा कि सिस्टम में तो बहुत सारे पॉइंट होंगे, तो क्या हम सारे पॉइंट को लेंगे? नहीं, सारे पॉइंट नहीं लेंगे, है ना बेटा? तो किस किस पॉइंट को नहीं लेंगे? The points of system need not to be considered, जिसको कंसीडर नहीं करना है। किसको? सबसे पहला पॉइंट फिक्स्ड पॉइंट्स, है ना बेटा? जो पॉइंट फिक्स्ड हो उसको कंसीडर करने की जरूरत नहीं, समझते ही हो। जो फिक्स है, वेलोसिटी जीरो हो गई बेटा, वेलोसिटी जीरो हो गई तो टी डॉट भी ऐसे ही जीरो हो गया, तो उसको लिख के क्या फायदा है कि नहीं? अब देखो, the points, points, points at which resultant tension force equal to zero, है ना बेटा? ऐसे सारे पॉइंट जिस पॉइंट पे टेंशन फोर्स का रिजल्टेंट जीरो हो, तो भाई टेंशन ही जीरो हो गया तो यही जीरो हो गया, है ना बेटा? ये पूरी चीज जीरो कब हो सकती है? जब टी जीरो हो या we zero हो। इसका मतलब टी जीरो we zero को ध्यान देने की जरूरत नहीं, वो तो ऐसे ही जीरो होगा, है ना बेटा? बात समझे? लिख लो।
ईश्वर बोलो,
सॉरी सर, गलती से हैंड रेज हो गया था।
ये कैसा आवाज़ आया रे? रोबोटिक आवाज़? नाइन्टी होगा तभी ज़ीरो होगा बेटा, बिल्कुल सही बात। इन सब पॉइंट को ध्यान देने की ज़रूरत नहीं है बच्चा। अमित शुक्ला लिख रहा है कि ईश्वर जुपिटर से आया है। जुपिटर से साबू आया था, साबू। साबू को जानते हो तुम लोग? क्वाजी फुजैल। ये लिखा है, रोबोट का रजनीकांत लगा, रोबोट। <laughs> गर्वित, तुम्हारा सवाल सही है, लेकिन वेट कर लो। आयुष को पता है, चाचा चौधरी। <laughs> चाचा का चेला था। <laughs> नो सर, कौन साबू? जो लोग साबू को नहीं जानते, उनका बचपन बेकार चला गया। और अब जान के फ़ायदा भी नहीं बच्चा। एक बार कहिए फिर बोले। <laughs> बट बता, बता दीजिए सर कौन था? बता तो दिया उसने। चाचा चौधरी का चेला था साबू। नागराज को जानते होंगे। अरे सही आयुष। <laughs> ये भी खूब पढ़ा है comics. Nagraj super commando Dhruv. बचपन तो हम लोग का कॉमिक्स नहीं बीता यार। चलो पढ़ाई जाए बेटा आगे। नटवर लाल से बात करते हैं। इसका भी आवाज़ थोड़ा अनोखा है बना के बोलता है ये। बोलो Natwar।
Good morning sir.
Good morning बच्चा गुड मॉर्निंग। कैसे हो?
सर मस्त।
मस्त हो? कुछ पूछना है बच्चा?
यस सर। सर एक सर किसी कोई नंबर दे दो सर आप Resonance का किसी का जो फ़ोन उठाता हो।
नहीं मैं उठाता हूँ फ़ोन कभी कभी लेकिन मेरा नंबर लेके फ़ायदा नहीं है।
नहीं सर कंप्लेन करनी की सर एक टीचर की कंप्लेन करनी है।
मेरी कंप्लेन करेगा क्या रे?
अरे सर आप तो इतना अच्छा पढ़ाते हो सर आप क्यों क्यों करेंगे?
नहीं नहीं ये बचपन का ट्रिक मुझे पता है कि जिसका कंप्लेन करना हो उसी से फ़ोन नंबर मांगो उसको शक नहीं होगा।
सर अरे सर ये गलत है।
हाँ हाँ तो चालू है बच्चा मैं तो बिल्कुल नहीं दूँगा अब।
नहीं नो सर सर फिजिकल केमिस्ट्री भी बननी है।
हाँ ना ना मैं तो नहीं दूँगा मैं समझ गया। तुम मुझे ही फंसाने वाला है।
अरे सर आप सर आप इतना अच्छा पढ़ाते हो सर सब समझ आता है।
हाँ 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 सामने तो ऐसे ही बोलोगे पीछे में ना बोलोगे बात सही।
अरे सर ऐसा कभी नहीं हो सकता सर।
पीसी में बहुत दिक्कत है सर। बेटा आरकेवी सर देखो जिस जो भी दिक्कत तुमको हो बेटा आरकेवी सर से ही मैसेज करो।
यस सर। सर सब कोई सुनता नहीं सर कोई नंबर नहीं लगता उनको।
नंबर लगाने की जरूरत नहीं बेटा, एसएमएस कर दो। एसएमएस करोगे तो पहुंच जाएगा एसएमएस कभी ना कभी।
सर बहुत बच्चे कर चुके हैं सर, कुछ नहीं देखते ही नहीं सर वो।
हाँ। देखो समस्या अभी ये भी है, आरकेवी सर से आजकल हमारी बात भी नहीं हो पा रही, क्योंकि आरकेवी सर का नंबर भी लगातार ऑफ आ रहा है, हम भी कॉल कर रहे हैं, बात नहीं हो पा रही। वो शायद कोटा से बाहर हैं अभी आजकल कुछ दिनों से।
सर कोई सर कौन है सर जो टीचर चेक करते हैं सर वो?
एसपीआर सर से बात करो फिर।
सर वो तो फोन ही नहीं उठाते।
SPR sir
Yes sir.
तो मैसेज कर दो, व्हाट्सएप कर दो, वो मैसेज देख ही लेंगे तुम्हारा।
सर देख सर देखते ही नहीं।
अगर मैसेज कर दोगे तो कभी ना कभी देख ही लेंगे मैसेज। व्हाट्सएप मत करना, एसएमएस करना।
Okay sir.
हम्म,
Thank you sir.
Welcome बच्चा। व्हाट्सएप वगैरह मत करना है, है ना, एसएमएस करो। एसएमएस करोगे तो कभी ना कभी रिस्पॉन्स आ जाएगा। और रिस्पॉन्स नहीं भी आया तो कोई बात नहीं, तुम्हारा काम था मैसेज पहुंचाना, तूने पहुंचा दिया। अगर कोई बंदा अवेलेबल होगा और तो ले लेगा क्लास बच्चा। देखो बच्चों, इरेज कर रहा हूं इसको, और देखो बेटा इसका दिखाता हूं तुम्हें बेटा इस्तेमाल करके। देखो बच्चा, देखो जैसे कि, जैसे कि देखो बेटा इसका एप्लीकेशन के लिए मैं तुम्हें वो वाला कंडीशन दिखाता हूं डिराइव करके। जैसे कि देखो बेटा, मान ले कि स्ट्रिंग, स्ट्रिंग में इस वाले पॉइंट की वेलोसिटी है बेटा वी ए, और ये एंगल है बेटा अल्फा, और इसकी वेलोसिटी है ऐसे बेटा वी बी, और ये एंगल है बीटा, ठीक है, है ना। तो इस स्ट्रिंग के लिए हम क्या कहेंगे, summation of T dot B equal to zero, ठीक है बच्चा। तो अब देखो summation of T dot B equal to zero करना है तो सबसे पहले तो ये करो बेटा, जिस जिस पॉइंट पे वेलोसिटी है, है ना बेटा, उस वाले पॉइंट पे टेंशन फोर्स का डायरेक्शन दिखाओ। तो देखो बेटा, यहां से टेंशन हो जाएगा टी ऐसे, और यहां से टेंशन हो जाएगा टी ऐसे, है ना बच्चा। तो अब देखो जब टेंशन टी और टी ऐसे हो गया तो summation of T dot V equal to zero. तो देखना बेटा, ये टेंशन और वेलोसिटी के बीच का एंगल अल्फा हो गया ना, तो लिख देंगे T into V A into cos alpha, फिर प्लस, अब देखो बेटा टेंशन ये है, वेलोसिटी ये है, दोनों के बीच का एंगल कितना हुआ, तो कहोगे T V B cos of pi minus beta equal to zero, है ना बेटा। इसका मतलब क्या हो गया, देखो टी सब में कौन सी हो गया, V A cos alpha equal to V B cos beta, है ना बेटा बोलो।
ये फिर से वही संबंध आ गया जब पहले निकला था बेटा हम लोगों ने स्ट्रिंग कांस्टेंट में सबसे पहला कॉन्सेप्ट मैं तुमको यही बताया था, और अभी मैंने दिखाया तुमको कि इस वाले कॉन्सेप्ट से हम वो वाला कॉन्सेप्ट भी डिराइव कर सकते हैं, है ना बच्चा। अब देखो तुमको ये वाला भी दिखाया बेटा, moving pulley वाला कॉन्सेप्ट। तो देखो बेटा moving pulley, इधर पे टेंशन बेटा हम लोगों ने क्या लिया था, लिया था वेलोसिटी we one, और इधर बेटा हमने लिया था वेलोसिटी we to, और इसकी लिया था बेटा वेलोसिटी we three, है ना। अब कोई बताओ मुझे बेटा, अब कोई मुझे बताओ कि अगर मैं इसमें टेंशन अगर टी लूं, इसमें टेंशन टी लूं, तो यहाँ कितना होना चाहिए टेंशन, टू टी होना चाहिए, बिल्कुल सही कहा। अब देखो बेटा हर एक पॉइंट पे टेंशन का डायरेक्शन, तो देखो बेटा इस वाले पॉइंट पे कहोगे टेंशन होगा ऊपर की तरफ, इस वाले पॉइंट पे नीचे की तरफ, यहां से ऊपर की तरफ, यहां से नीचे की तरफ, यहां से ऊपर की तरफ और यहां से नीचे की तरफ, है ना बच्चा, ठीक है। अब गौर करो, अब देखो बेटा इस पुली के लिए, इस पुली पे देखो बेटा रिजल्टेंट टेंशन फोर्स जीरो है ना बेटा, इस पुली का देखो रिजल्टेंट टेंशन जीरो है ना, टी टी और टू टी कैंसिल हो गया। इसका मतलब बेटा पुली की बात करने की जरूरत नहीं है ना, तो पुली पे ध्यान देने की जरूरत नहीं है बेटा, तो फिर किस पे ध्यान दोगे, तो तुम इस पे ध्यान दोगे, इस पे ध्यान दोगे और इस पे ध्यान दोगे, और क्या लिखोगे, summation of T vector dot V vector equal to zero, ठीक है बेटा। अब देखो टी डॉट वी, इसके लिए टेंशन वेलोसिटी सेम डायरेक्शन, तो एंगल जीरो डिग्री, कॉस जीरो की वैल्यू वन, इसका मतलब टी इंटू we to. यहां देखो सेम डायरेक्शन, फिर से हो गया बेटा टी वी थ्री। अब देखो बेटा यहाँ अपोजिट डायरेक्शन हो गया ना, तो 180 का एंगल है, कॉस 180 का वैल्यू माइनस वन, तो क्या हो गया बेटा minus two T into V one equal to zero. अब देखो बेटा सब में हमारा कैंसिल हो गया, सब में टेंशन कैंसिल हो गया ना बेटा, सब में टेंशन कैंसिल हो गया, तो क्या बच गया, V two plus V three equal to two V one. क्या सीखा बेटा हमने कि टी डॉट we का जो मेथड है बेटा वो अल्टीमेट मेथड है, है ना, वो हर तरह के सिचुएशन को डिराइव कर सकता है। ठीक है बच्चा, लिख लो।
तब भी बेटा एक से ज्यादा पुली हो तब भी।
हेलो बच्चों, क्या हाल है? अरे सर का डिस्कनेक्ट हो गया क्या?
हेलो सर सर कोई एलियन आया है आज क्या?
मैं हूँ वो एलियन।
भाई कहाँ से आए हो?
जुपिटर।
हेलो।
हाँ बोलो।
क्या हुआ?
सर डिस्कनेक्ट हो गए हैं।
भाई क्या हो रहा है ये?
भाई फिजिकल केमिस्ट्री का टीचर चेंज करा दो।
हेलो। हेलो।
बोलो।
फिजिकल केमिस्ट्री को टीचर चेंज करा दो।
कोशिश तो बहुत चल रही है।
वरना मैं पागल हो जाऊँगा।
सॉरी बच्चों, डिस्कनेक्ट हो गया था बेटा, कंप्यूटर बंद हो गया था अपने आप। देखो बेटा, अब देखा जाए बेटा इसी कॉन्सेप्ट का application. Question, find velocity of, velocity of block B. B वाले ब्लॉक की निकालनी है बेटा वेलोसिटी, ठीक है बेटा। At the, at the given instant, है ना बेटा, जो डायग्राम में दिया हुआ है, है ना बेटा, उसी इंस्टेंट पे निकालना है तुमको बी ब्लॉक की वेलोसिटी, ठीक है बच्चा। इसमें जो पुली है बेटा और जो स्ट्रिंग है, ये दोनों ही तुम्हारे आइडियल हैं। पुली और स्ट्रिंग दोनों आइडियल हैं। पहला सवाल, पहला सवाल क्या है देखो, पहला सवाल है बेटा कि ये मान लो बेटा छत, छत के सहारे एक पुली है बेटा, इस पुली से इधर एक ब्लॉक लटका है बेटा, और ये ब्लॉक इस हॉरिजॉन्टल सरफेस से मूव कर रहा है, और यहाँ से एक दूसरा ब्लॉक है बेटा बी, और ये है ए। ए का अभी जो एंगल बन रहा है ये एंगल है 37 डिग्री, है ना बच्चा, और ए वाला ब्लॉक इधर जा रहा है अभी 6 मीटर पर सेकेंड से, है ना बेटा। देखो फाइव मीटर पर सेकेंड से। तो बी वाले की वेलोसिटी क्या होगी? देखो बेटा बी वाले पार्ट में बी वाले में एक रॉड है बेटा, एक रॉड है, इस रॉड में एक रिंग पहनाया हुआ है, रिंग है ना, ये रिंग जो है हमारा वो है बी, रिंग है बी। यहां से एक पुली आया और यहां से एक ब्लॉक लटक गया, यह है ब्लॉक ए। इस ब्लॉक की वेलोसिटी है बेटा पांच मीटर पर सेकेंड और ये एंगल है बेटा तीस डिग्री, है ना। जब ब्लॉक नीचे आएगा बेटा तो रिंग फिसलता हुआ आगे जाएगा, है ना। सी वाला पार्ट देखो बेटा, सी वाले पार्ट में, सी वाले पार्ट में एक पुली है बेटा, इस पुली को ऊपर खींचा जा रहा है, इसको ऊपर खींचा जा रहा है चार मीटर को, या यूं कहें एक मान ले बेटा लिफ्ट, इस लिफ्ट में लगा है एक पुली और इधर है बेटा ए वाला बॉडी, इधर है बी वाला बॉडी, ठीक है बेटा। ये पुली जो है नीचे आ रहा है दो मीटर पर सेकेंड से, है ना बेटा, और जो ए वाला ब्लॉक है वो नीचे आ रहा है छह मीटर पर सेकेंड से, है ना बच्चा। तो बी वाले की वेलोसिटी क्या होगी? चलो ट्राई करो। नवदीप बिल्कुल सही, आगे बढ़ो। नवदीप का सेकंड भी सही।
सही है बच्चों, आगे बढ़ो। रेडमी चेक करो बच्चा, अब चेक करो फर्स्ट में। रेडमी बोलो बेटा, बोलो रेडमी। नहीं बोल रहा। तो देखो मैं करता हूं बेटा, सबसे पहला स्टेप हर पॉइंट पे टेंशन का डायरेक्शन दिखाओ। तो देखो बेटा, इसका टेंशन का डायरेक्शन ऐसा, इसका ऐसा। ये तो बेटा फिक्स्ड पुली है ना, तो फिक्स्ड पुली पे ध्यान नहीं देते ना बेटा हम लोग, जो पुली फिक्स्ड है उस पे ध्यान देने की जरूरत नहीं है बेटा, है ना। अब देखो इस जब आगे आइए आगे बढ़ेगा बेटा तो ये वाला बॉडी नीचे आएगा, इसकी मान ली वेलोसिटी भी, तो अब क्या करोगे, summation of T vector dot B vector equal to zero. तो देखो बेटा इसके लिए tension T, tension T into five into cos thirty seven plus tension velocity opposite direction, तो T V cos one eighty equal to zero. तो आ गया बेटा V equal to four metre per second. ठीक है बेटा, अब यहां देखो इसके लिए बेटा टेंशन टी ऊपर होगा, इसके लिए टेंशन टी ऐसे होगा बेटा, है ना। देखो ये पुली फिक्स्ड है, फिक्स्ड पुली पर ध्यान देने की जरूरत नहीं। कैसे लिखेगा बेटा, इसकी वेलोसिटी मान लो ऐसे है v, तो क्या लिखोगे, T into V into cos thirty, T into V into cos thirty. फिर देखो बेटा plus tension velocity opposite direction में, तो minus T into five, minus T into five equal to zero. बोलो बेटा, है ना, minus T into five is equal to zero, है ना बच्चा। निकल गया वी का वैल्यू, कितना आ जाएगा बेटा वी का वैल्यू, तो वी तुम्हारा आ गया कितना बेटा, ten by root three metre per second, है ना बेटा। इसमें दिखाओ टेंशन का डायरेक्शन, देखो बेटा यहां से टेंशन ऐसे, यहां से टेंशन ऐसे, ये टेंशन, ये टेंशन, टी टी और ये हो जाएगा बेटा टू टी, यहां से इधर और यहां से इधर, है ना बेटा। सब लोग गौर करना बेटा। देखो इसकी मैंने मान ली वेलोसिटी भी ऊपर, वेलोसिटी का डायरेक्शन मानने में टेंशन मत लो, किधर भी मान लो अपने आप आ जाएगा आंसर, ठीक है बच्चा। अब देखो टेंशन वेलोसिटी अपोजिट डायरेक्शन, तो minus T into six, tension velocity same direction, तो प्लस टी इंटू वी, है ना बेटा। पुली के बारे में बात करनी जरूरी नहीं, देखो T T two T cancel हो गया तो पुली बेकार। ऊपर वाला पॉइंट देखो, ये वाला पॉइंट पे टेंशन नीचे है बेटा और ये नीचे भी आ रहा है, इसका मतलब plus two T into two equal to zero, है ना बेटा। Two T into two equal to zero, कितना हो गया बेटा ये minus six plus V plus four equal to zero, तो v इक्वल टू आ गया टू मीटर पर सेकेंड। समझे बेटा? अगर तुम यहाँ पे गलत हो गए तो अपने आप नेगेटिव हो जाएगा, तो वेलोसिटी किसी भी डायरेक्शन मानने में टेंशन मत लो, किधर भी मान लो, ठीक है बच्चा। ए और बी रिपीट कर दें बेटा। Tension tension, summation of T dot V equal to zero, T V velocity देखो, tension velocity cos thirty seven, tension velocity cos one eighty. जैसे मैंने इसको किया वैसे ही उसको भी किया। अच्छा बच्चा पूछ रहा है क्लास कब से चल रही है, शायद मैं पाँच छह मिनट लेट हो गया था आज। Minus two, minus two T into two क्यों नहीं हुआ लास्ट में? क्योंकि बेटा टेंशन का डायरेक्शन देखो टू टी और वेलोसिटी का डायरेक्शन देखो टू, दोनों सेम डायरेक्शन में है बेटा, इसलिए प्लस हुआ। सेम डायरेक्शन में होगा तो प्लस होगा, अपोजिट में होगा तो माइनस होगा।
करो। अरे बेटा ईश्वर, ये वाला टूटी जो है ये पुली पर है, है ना? और पुली की बात करनी बेकार है, क्योंकि देखो पुली के लिए रिजल्टेंट टेंशन फोर्स जीरो है, है ना? तो पुली पे रिजल्टेंट टेंशन जीरो है बेटा, तो बेकार है। हम छत पे जो टेंशन है वो लिए बेटा। बाबू टेंशन नहीं निकालना है, वेलोसिटी निकालनी है बच्चा।
बहुत लोगों का आंसर आया अभी। हाँ वाला सही है, पहला सही है बेटा, आगे बढ़ो, रुको नहीं। अली हैदर को बात करनी है कुछ, अली हैदर बोलो।
सर आपके पे सर मैसेज नहीं जा रहा सर शायद।
किसी मैसेज नहीं जा रहा?
हेलो। सर आपके पे सर।
अच्छा अच्छा अच्छा, हो सकता है, हो सकता है।
सर फाइव बाई टू और फाइव आ रहा है इसका शायद है।
डी वाले का नहीं, फाइव बाई फोर, हाँ फाइव बाई टू आएगा बेटा, डी का फाइव बाई टू आएगा।
सर ऊपर वाले का फाइव बाई टू और नीचे वाले का फाइव। ठीक। Okay sir.
हम्म। अच्छा हाँ, लीव करके ज्वाइन करो, जिसका मैसेज नहीं जा रहा है,
कैसे ज्वाइन करें सर?
जिसका मैसेज नहीं जा रहा उन लोग मीटिंग को लीव करो, फिर वापस ज्वाइन करो,
Okay sir.
तो जाएगा मैसेज। रेडमी ये बोलता क्यों नहीं है बच्चा भाई? हाँ उस्मान आ रहा है मैसेज।
चलो देखो मैं करता हूं, देखो बेटा इस वाले पे टेंशन टी मान लिया, ये टी, ये टू टी है ना बच्चा, ये टी, और देखो टी टी तो ये हो गया टू टी, तो ये भी हो गया टू टी, ये हो गया फोर टी, ठीक है बच्चा। अब देखो डायरेक्शन ऑफ टेंशन फोर्स, तो देखो बेटा इसके लिए ऐसे, यहां ऐसे, यहां ऐसे, है ना बेटा, ठीक है बच्चा। अब देखो टी डॉट वी में हम किसको कंसीडर नहीं करते बच्चा, टी डॉट वी में हम किसको कंसीडर नहीं करते हैं, जो होता है फिक्स्ड, है ना, तो फिक्स्ड पॉइंट को कंसीडर नहीं करते। तो देखो बच्चा ये पॉइंट कंसीडर करने की जरूरत नहीं, ये वाला पॉइंट कंसीडर करने की जरूरत नहीं, है ना बच्चा, ये वाला पॉइंट देखो बेटा कंसीडर करने की जरूरत नहीं, ठीक है बच्चा। और किसको कंसीडर नहीं करते बेटा, जिसपे रिजल्टेंट टेंशन फोर्स जीरो हो। देखना बेटा इस वाले पे two T two T four T, तो ये बेकार, पुली पे ध्यान मत दो, और इसके लिए टेंशन होगा बेटा ऊपर, है ना। अब देखो pulley T T two T, resultant tension force zero, इस पे भी ध्यान मत दो, है ना बच्चा। अब यहाँ देखो टी टी यहाँ टू टी, इस पे भी ध्यान मत दो, है ना बेटा। जो बाकी बच गया सिर्फ उसी की बात करो। तो क्या करोगे, इसका मान लिया मैंने वेलोसिटी v नीचे, तो इसके लिए क्या लिखेंगे बेटा, टेंशन वेलोसिटी सेम डायरेक्शन, इसका मतलब बेटा टी इंटू टेन। यहां देखो टेंशन वेलोसिटी अपोजिट डायरेक्शन, तो minus forty into V equal to zero, तो v equal to two point five metre per second, है ना बेटा, two point five metre per second. अब चलो इसके लिए यहां देखो बेटा, यहां टेंशन टी, ये भी टी, ये भी टी, ये भी टी, ये भी टी, है ना बच्चा, टी टी, ये हो गया टू टी, टी टी, ये हो गया टू टी, है ना बच्चा। अब देखो सब जगह पे टेंशन का डायरेक्शन दिखाओ, है ना बेटा, तो टेंशन का डायरेक्शन ऐसा ऐसा ठीक है बेटा, अब गौर कर, इसका मान लिया मैंने वेलोसिटी भी ऊपर। गौर करना बेटा, फिक्स्ड पुली है ना, ध्यान मत दो, फिक्स्ड पुली है, ध्यान मत दो। पुली का देखो टी टी टू टी, ध्यान मत दो, टी टी टू टी, ध्यान मत दो। ठीक है बच्चा, अब इसका टेंशन, इसका वेलोसिटी ऊपर, तो हो गया टी इंटू वी। यहाँ देखो टू टी और टू टी, ये हो गया बेटा फोर टी, है ना बेटा, और टू मीटर पर सेकेंड नीचे की तरफ, सो इंटू टू नेगेटिव में इक्वल टू जीरो। इसका मतलब बेटा v equal to eight metre पर सेकेंड। ठीक है बच्चा, समझ गया? करो करमवीर, ई रिपीट अगेन। देखो बेटा ई पे फिक्स्ड पुली, ध्यान मत दो, फिक्स्ड पुली फिर ध्यान मत दो। इस pulley E T T two T resultant tension force zero, T T two T resultant tension force zero, इसका टेंशन वेलोसिटी सेम डायरेक्शन में। इसका देखो टू टी ऊपर, टू टी ऊपर हो गया फोर टी, और वेलोसिटी हो गया नीचे, तो minus four T into two. F वाला करो बच्चा।
Natwarlal five by four. बाकी बच्चे बताओ। Three point seven five. Sec theta fifteen by four, five by four, five by four. Utkarsh five by four, Harsh five by four, Aniket five by four, Aniket fifteen by four, Nikhil five by four, Galaxy M thirty five by four, Amit Singh five by four, Usman five fifteen by two, Shivam Daksh, Redmi Daksh, Ankisa, Pranay, इतने लोग का आंसर आया। प्रणय एक बार चेक कर ले बेटा। चलो देखो मैं करता हूं बेटा, देखो रे टेंशन का डायरेक्शन, यहां से टी, यहां से टेंशन, ये टेंशन, ये टेंशन, ऐसे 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 ऐसे, यूं यूं और यूं, ठीक है बेटा। और यहां से बेटा ऊपर की तरफ है ना। अब देखते बेटा इस वाले की वेलोसिटी मैंने मान ली नीचे की तरफ v। सुनना बेटा एकदम ध्यान से, देखो बेटा t, तो ये भी t, ये भी t, ये भी t, क्योंकि देखो बेटा ये पूरा स्ट्रिंग एक ही है ना, पूरा स्ट्रिंग एक ही है ना बच्चा। अब बता बेटा ये t t, तो यहाँ टू टी, बोलो बेटा कोई दिक्कत?
कोई दिक्कत बेटा? कुछ नहीं बोल रहा कोई। गलत है बेटा, बिल्कुल सही बात, टूटी नहीं होगा बेटा ये, है ना, ये टूटी नहीं होगा, है ना, क्योंकि एंगल बन रहा है बेटा ना, एंगल बन रहा है ना बेटा, तो क्या करोगे, तो कहोगे इस पुली के लिए, इस पुली के लिए, इस पुली के लिए ऐसे है टी और ऐसे है टी, और ये एंगल है बेटा 37 और ये है टी वन, तो टी वन इक्वल टू होगा बेटा टू टी कॉस थर्टी सेवन। बोलो बेटा, क्योंकि T sine thirty seven T sine thirty seven cancel हो जाएगा बेटा, तो टी कॉस थर्टी सेवन टी कॉस थर्टी ये ना होगा बेटा, ठीक है। अब देखो आगे, अब कहोगे इसके लिए, इसके लिए हो गया टी इंटू फोर, है ना बच्चा, इसके लिए हो गया टी इंटू फोर। यहाँ पे ध्यान देने की जरूरत नहीं क्योंकि पुली फिक्स्ड है, बेकार, ये बेकार है ना बेटा। और देखो इस वाले में इन तीनों का रिजल्टेंट जीरो करके ही मैं टी वन निकाला, है ना बेटा, इन तीनों का रिजल्टेंट, इन तीन, तीनों का रिजल्टेंट जीरो करके ही निकाला है बेटा, है ना, तो क्या हो जाएगा टी इंटू फोर, है ना बच्चा। और यहाँ देखो माइनस टी इंटू टू, है ना बेटा, और इसके लिए टी वन ऊपर वेलोसिटी नीचे, तो minus T one into V equal to zero, ठीक है बेटा। तो कितना हो गया four, four T minus two T, ये हो गया बेटा two T minus T one put कर लो, तो ये है बेटा पॉइंट एट इंटू टू, ये हो गया वन पॉइंट सिक्स टी, है ना बेटा, ये हो गया one point six T into V equal to zero, so V equal to ये हो गया two upon one point six, इसका मतलब ट्वेंटी बाई सिक्सटीन, तो five by four metre पर सेकेंड, ठीक है बेटा, लिख ले।
थीटा वाला टी क्यों नहीं लिए? अब बेटा क्या पूछ रहे हो? देखो ये अपोजिट डायरेक्शन है, तभी लिखा माइनस है कि नहीं? बात समझा ना? और ये सेम डायरेक्शन में है तो प्लस लिखा। इसका T1 भी अपोजिट है और T1 की वैल्यू यहाँ से थीटा वाला टी क्यों लिखें? क्योंकि पुली पे रिजल्टेंट टेंशन तो जीरो है। चलो अब डिस्कस करेंगे, निकालो सीट निकालो। हाँ अली अजहर पहुँच रहा है तुम्हारा मैसेज। रिजल्टेंट टर्म बेटा यहाँ टी और टी इन दोनों का रिजल्टेंट ऊपर ना आएगा बच्चा, और उसको T1 cancel ना किया तब ना लिखे हो, क्योंकि पुली मासलेस होता है, मासलेस बॉडी पे रिजल्टेंट फोर्स जीरो होता है हमेशा। हाँ नटवरलाल तुम्हारा भी आ रहा है मैसेज। अब सीट निकालो ज्योमेट्रिकल ऑप्टिक्स का। होमवर्क में सेक्शन सी तक करके आना है। होमवर्क में एल एम में सेक्शन सी तक। ऑप्टिक्स का निकालो सीट अब। तो टू पार्ट टू कर चुके थे बेटा हम लोग, टू पार्ट थ्री भी कर लिए थे काफी कुछ। टू पार्ट थ्री हम लोग क्वेश्चन नंबर सेवन तक कर लिए थे, नाइन तक कर लिए थे। ठीक है, नाइन पूछना है नटवरलाल को। एक्सरसाइज टू पार्ट थ्री देख बच्चा, exercise 2 part 3 question number 9, exercise 2 part 3 question number 9 देखो बच्चा, कहता है asymmetrical biconvex lens cut into identical halves, they are placed in different ways है ना बच्चा। तो क्या होगा, गौर करना बेटा। अगर एक लेंस को बेटा, अगर एक लेंस को है ना बेटा, चाहे कैसा भी लेंस हो है ना बेटा, एक बार इधर से रे भेजो, एक बार इधर से रे भेजो, बताओ बेटा इन दोनों रे के लिए फोकस सेम होता है कि अलग-अलग होता है? इन दोनों रे का फोकल लेंथ सेम कि डिफरेंट? इन दोनों का फोकल लेंथ सेम ना बेटा। इसका मतलब रे चाहे कहीं से भी गिरे पावर सेम होता है, है ना। इसका मतलब डायग्राम में देखो, अब फिगर 2 और फिगर 3 में क्या दिख रहा है बेटा कि फिगर 2 फिगर 3 में उल्टा लगा है ना, लेकिन उल्टा लगने से फर्क नहीं पड़ता, तो 2 और 3 बिल्कुल सेम हो गया। अब 1 में देखो, जब 1 में कहोगे बेटा तो 1 वाले केस में ऊपर नीचे किया हुआ है, तो बेटा ऊपर नीचे करने से दोनों का प्रिंसिपल एक्सिस अलग-अलग हो जाएगा ना बच्चा, है कि नहीं? इसका मतलब सोचो, इसका मतलब अगर तुम ऐसा रखते हो बेटा लेंस, है ना, तो क्या हो सकता है देखो बच्चा, हो ये सकता है कि अगर कोई रे जाएगी तो हो सकता है इससे पास करके निकल जाए, है ना बेटा, और ये भी हो सकता है कि दोनों से पास करके निकले। इसका मतलब दो तरह की रे बनेगी ना बेटा, तो इसमें हमारा बनेगा दो इमेज, है ना बच्चा, लेकिन बाकी दोनों में बनेगा एक एक इमेज। अब देखो पहला वाला में ए ऑप्शन गलत है ना बेटा, एक मिनट रुक जाओ बेटा। हाँ देख बेटा, इस वाले केस में क्वेश्चन नंबर 9, भाग गया क्वेश्चन यार। हाँ क्वेश्चन नंबर 9 देखो, 9 में 2 एंड 3, 2 एंड 3 आर आइडेंटिकल, है ना। क्या कहोगे बेटा, equivalent single lens, equivalent single lens, है ना बच्चा। अब सुनना, देखो बेटा, इस लेंस का ये प्रिंसिपल एक्सिस, इस लेंस का ये प्रिंसिपल एक्सिस है ना बच्चा। तो देखो अगर ऑब्जेक्ट ये है बेटा, तो अगर लेंस ऐसे गुजरेगी तो यहाँ इमेज बनेगा, बोलो बेटा, है ना। लेकिन इसका देखो अगर कोई रे बेटा इधर से निकलेगी तो इसके लिए ये हो गया बेटा हाइट ऑफ ऑब्जेक्ट। इसका देखो इसके लिए कहोगे प्रिंसिपल एक्सिस पे है, लेकिन इसके लिए प्रिंसिपल एक्सिस से ऊपर है बच्चा। इसका मतलब क्या हुआ कि रे ऑफ लाइट अगर इससे पास करेगी तो एक इमेज, सिर्फ इससे पास करेगी तो एक और इमेज, और दोनों से पास करेगी तो तीसरा इमेज। तो फर्स्ट वाले केस में बेटा तीन इमेज बनेगा, है ना। तो नाइन का आंसर हो गया ए, ठीक है बेटा, और सी दोनों सेम बेटा, डी गलत, समझ गए? हाँ बेटा जी बीच में जगह खाली है, एयर है बेटा वहां। दस ग्यारह बारह, क्वाजी को दिक्कत है बेटा, देखो क्वाजी इस लेंस से पास करेगा और इस लेंस से पास करेगा, अकेला इससे पास किया इससे नहीं किया, यहाँ इससे पास नहीं किया इससे पास किया, तो दो इमेज हो गए, और एक दोनों से पास करेगा तो तीसरा इमेज। पंद्रह तक कोई डाउट? पंद्रह तक नहीं है। बीस तक ग्यारह पूछना है नटवर लाल को। देखो नटवर लाल ग्यारह नंबर में क्वेश्चन नंबर ग्यारह, ग्यारह कहता है by properly combining two prism made of different material, अलग अलग मटेरियल के दो लेंस को कंबाइन करके क्या कर सकते हो? हैव डिस्पर्सन विदाउट डिविएशन हो सकता है बच्चा, हैव डिविएशन विदाउट डिस्पर्सन ये भी हो सकता है बच्चा, have both dispersion and deviation ये भी हो सकता है, सेम डायरेक्शन में लगा दो, have neither dispersion nor average deviation ये नहीं हो सकता क्योंकि मटेरियल डिफरेंट है बेटा, मटेरियल सेम नहीं है ना। तो आंसर इसका A B C. Question number अठारह, सोलह भी पूछा है। सोलह देखो, सोलह में कहता है बेटा an object is kept on the principal axis of a concave mirror. देख बच्चा, एक कॉनकेव मिरर, का प्रिंसिपल एक्सिस है ना बच्चा, इसका focal length 10 centimetre, focal length बेटा 10 centimetre, at a distance of 10 centimetre from pole. यहां रखा है बेटा ऑब्जेक्ट, ये भी है 10 सेंटीमीटर पे, है ना। The object start moving at 20 millimeter per second towards the mirror at 30 degree. तो देखो बेटा 30 डिग्री का एंगल है इसकी वेलोसिटी का, है ना बेटा, 20 मिलीमीटर पर सेकेंड, है ना। तो कहता है इमेज कैसे मूव करेगा, तो देखो बच्चा इसकी वेलोसिटी का दो कंपोनेंट है ना बेटा, तो देखो ये कंपोनेंट है parallel to principal axis, velocity of object parallel to principal axis is equal to कितना बेटा, ये हो गया 20 cos 30 10 root 3 millimeter per second, है ना बच्चा। अब velocity of object perpendicular to principal axis 20 sin 30 equal to 10 millimeter per second, बोलो बच्चा, ठीक है। अब देखो बेटा इस केस में u पता है तुमको, u कितना है, माइनस एफ, फोकल लेंथ है बेटा 10 सेंटीमीटर, है ना बेटा, और ये है माइनस दस सेंटीमीटर, तो v निकाल लो, v आ जाएगा बेटा प्लस पांच सेंटीमीटर, है ना। अब देखो बेटा तुम कहोगे one by v plus one by u equal to one by f, याद है ना बेटा, इसको डिफ्रेंशिएट करके हम लोग निकाले थे ऐसा, v image, v image parallel equal to minus v square by u square, v object parallel, बोलो बच्चा होगा ना। तो क्या कहोगे, v image parallel equal to minus v square by u square, कितना हो जाएगा बेटा ये one by four minus one by four into v object parallel, कितना बेटा टेन रूट थ्री, इसका मतलब minus of five root three by two millimetre per second, है ना बच्चा। अब चलो, अब देखो बेटा आगे, आगे हमारा कहोगे।
मैग्निफिकेशन के लिए बच्चा, तो क्या कहोगे बोलो? Magnification equal to height of image by height of object, that is equal to minus v upon u, है ना बेटा? ठीक है, तो देखो एम इतना है बेटा, तो हाइट ऑफ इमेज कितना हो गया? एम इंटू एच ओ, बोलो बेटा एम इंटू एच ओ होगा ना बेटा? अच्छा, अब देखो इसको लिख दो D H I by D T equal to D M by D T into H O plus M into D H O by D T, बोलो बेटा होगा ना? तो देखो बेटा ऑब्जेक्ट हमारा कहाँ पे है? ऑन द प्रिंसिपल एक्सिस, तो एच ओ हो गया बेटा zero plus magnification minus E by U, देख लो बेटा ये हो जाएगा हाफ, तो ये हो गया half D H O upon D T, यही हो गया ना बी ओ परपेंडिकुलर, ये है टेन, तो ये हो गया बेटा पाँच मिलीमीटर पर सेकेंड, है ना बेटा? तो क्या कहेगा इमेज की वेलोसिटी, ये हो गया ना बेटा V image perpendicular square root V of image V image parallel square V image perpendicular square, so square root of V image parallel, इसका स्क्वायर कितना होगा बेटा 75 बाई फोर प्लस ये बेटा फाइव स्क्वायर होगा बेटा, ये कितना हो जाएगा बोलो 175, इसका मतलब बेटा five root seven by two millimetre per second, है ना बच्चा? कौन सा ऑप्शन आया देखो, बाई फोर आएगा, सॉरी बाई फोर का स्क्वायर ना होगा रे, सिक्सटीन गड़बड़ हो गया, रुको, तो कितना हो जाएगा सिक्सटीन इंटू ट्वेंटी फाइव, है ना बेटा, बाई टू ही था ना, सॉरी सॉरी सॉरी, ठीक था ठीक था बेटा ठीक था, तो हो जाएगा five root seven by two, option number B आया बेटा। डायरेक्शन निकालो तो क्या लिखोगे, tan theta equal to B image perpendicular by B image parallel, B image perpendicular five by V image parallel, ये हो गया five root three by two, इसका मतलब टू बाई रूट थ्री। ठीक है बच्चा, आगे चलो।
थर्टीन एंड सेवनटीन देखो बेटा, a man wants to photograph a white donkey a zebra after fitting a glass. देखो बेटा, यूँ सोचो कि ऑब्जेक्ट चाहे कितना भी बड़ा क्यों ना हो, ऑब्जेक्ट चाहे कितना भी बड़ा क्यों ना हो बेटा, है ना, ठीक है, और लेंस चाहे कैसा भी हो, है ना बेटा, लेंस के कोई भी एक पॉइंट से, किसी भी एक पॉइंट से सारी रेज पास कर सकती हैं बेटा, बोलो। और अगर सारी रेज पास कर सकती हैं, इसका मतलब लेंस के छोटे से छोटे हिस्से में पूरा इमेज बन सकता है। बात समझ में आया बेटा? लेंस का छोटा से छोटा पार्ट पूरा इमेज बना सकता है। इसका मतलब क्या समझे हम लोग कि बोलो कि लेंस में कुछ पोर्शन कवर भी कर देंगे फिर भी पूरा इमेज बनेगा, है ना बेटा, ठीक है। लेकिन एक आता है ये कि लेंस में अगर मार देंगे ब्लैक स्ट्रिक्स, तो ब्लैक स्ट्रिक्स मारोगे बेटा तो लेंस का ओपन एरिया कम हो जाएगा, तो नंबर ऑफ रेज कम हो जाएँगी, है ना बेटा। तो बनेगा तो पूरा इमेज, कोई चीज छुपेगी नहीं, तो पूरा डंकी ही बनेगा बेटा, लेकिन उसकी भी इंटेंसिटी कम होगी। तो आंसर क्या होगा बोलो? ऑप्शन होगा ए, है ना बेटा, और ऑप्शन होगा डी। सेवनटीन देखो, a particle is moving towards a fixed convex mirror. देखो बच्चा, कन्वेक्स मिरर है तो कॉन्वेक्स मिरर में रियल ऑब्जेक्ट का वर्चुअल इमेज हमेशा क्या होता है? वी जो होता है बेटा हमेशा यू से छोटा होता है। तो वी अगर छोटा होगा तो यहाँ देखो, अगर वी छोटा होगा बेटा इसका मतलब इमेज की वेलोसिटी हमेशा ऑब्जेक्ट से कम होगी, है ना, चाहे कोई भी कंडीशन हो। तो option number A, option number C, ठीक है बेटा। बेटा थर्टीन का बताया तो कि नंबर ऑफ रेज कम हो जाएँगे ना, तो इंटेंसिटी कम हो जाएगी। इक्कीस तक और कोई? इक्कीस तक कोई नहीं। एक्सरसाइज थ्री देखो आ गया, अठारह और इक्कीस। देखो बेटा अठारह में क्वेश्चन नंबर अठारह, a small air bubble is trapped inside a transparent cube of size 12 centimeter. एक क्यूब मान लो, इस क्यूब में एक एयर ट्रैप किया हुआ है, ये 12 सेंटीमीटर दूर, ठीक है। कहता है बेटा इसमें कोई एयर बबल है, मान ले बी, यहां से डिस्टेंस एक्स पे, ठीक है बेटा, यहां से देखा तो दिखा 5 सेंटीमीटर पे, यहां से देखा तो दिखा 5 सेंटीमीटर पे, तो क्या लिखोगे? लिखोगे बेटा distance of of image, distance of image by distance of object is equal to mu two upon mu one, तो one upon mu, equation number 1। अब अगर यहां से देखा तो दिखता है 3 सेंटीमीटर पे, तो S I by S O equal to mu two upon mu one, तो फिर से 1 अपॉन म्यू, इक्वेशन नंबर 2, इन दोनों को सॉल्व करो और एक्स निकालो, ठीक है बेटा। आगे चलो बेटा, 21 नंबर सवाल, क्वेश्चन नंबर 21, 21। A convex lens and a concave lens are in contact and the combination is used for the formation of image of a body by keeping it at different places at the principal axis. The image formed by this combination of lens can be, देख बेटा, एक कॉन्वेक्स लेंस और एक कॉनकेव लेंस, जब इन दोनों को बेटा तुम कंबाइन करोगे तो रिजल्टेंट कुछ भी बन सकता है बेटा, है ना, रिजल्टेंट कुछ भी बन सकता है। इसका मतलब क्या हुआ, ये कॉन्वेक्स ही बन सकता है बेटा, कॉनकेव भी बन सकता है, है ना। देखो रेडी पूछ रहा है, हेलो सर चैप्टर कौन सा है? ये चैप्टर का नाम है बेटा surprise, this chapter is surprise chapter, ठीक है। चलो आगे देखो, सवाल कहता है बेटा एक कॉनकेव एक कॉन्वेक्स को अगर बेटा तुम कांटेक्ट में लाओगे तो उनके फोकल लेंथ पे डिपेंड करता है बेटा कि क्या बोलो कि रिजल्टेंट कितना होगा। पावर कहते हो ना P one plus P two बेटा, अगर किसी का पावर ज्यादा हुआ तो रिजल्टेंट उसी का पावर हो जाएगा। इसका मतलब रिजल्टेंट कॉन्वेक्स कॉनकेव कोई भी हो सकता है, है ना बेटा। तो इसकी क्या कहोगे, कॉनकेव का भी प्रॉपर्टी आएगा, कॉन्वेक्स का प्रॉपर्टी भी आएगा। पहला देखो मैग्नीफाइड इन्वर्टेड रियल बन सकता है अगर बन जाए कॉन्वेक्स तो। डिमिनिश्ड इन्वर्टेड रियल ये भी बन सकता है बेटा। डिमिनिश्ड इरेक्ट वर्चुअल है ना बेटा, अगर कॉनकेव बना तो। मैग्नीफाइड इरेक्ट वर्चुअल ये बन सकता है किसमें, जब कॉन्वेक्स लेंस बन जाए और फोकस के अंदर आ जाए, है ना बेटा। बात समझा? ठीक है, चलो इतना ही आज के लिए, बाय।
रेडमी लिख रहा है, मैं, मैं आज ही आया हूँ। देखो बेटा होमवर्क बता ही चुका तुमको, सेक्शन ए बी सी करना है लॉज ऑफ मोशन में, और ऑप्टिक्स कंप्लीट करना है बच्चा। चलो अभी के लिए इतना ही, बाय बच्चा, हैव ए गुड डे।